हेलो फ्रेंड्स, मैं Satyam Shakti आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिसको अगर आप अपने फ़ोन में अप्लाई करते हैं तो जैसे ही आपके फ़ोन में कोई wrong password डालेगा तो उसका आपका फ़ोन उसका photo capture कर लेगा। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको ये ट्रिक को यूज़ करने के लिए एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है हाइडन इंट्रूडर सेल्फी। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में भी मिल जाएगी या फिर इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे सर्च बार में आ गए हैं हम प्ले स्टोर के और यहाँ पे सर्च करते हैं हाइडन इंट्रूडर सेल्फी। जैसे ही आप सर्च कीजिएगा ये एप्लीकेशन आपके सामने खुल के आ जाएगा। आप यहाँ पे इसका इंटरफेस देख सकते हैं किस प्रकार का है और यही एप्लीकेशन है। ये काफ़ी छोटा एप्लीकेशन है, 3.2 एमबी का एप्लीकेशन है और इसको 100 के से अधिक लोगों ने इसको डाउनलोड किया है, 1 लाख से अधिक लोगों ने इसे डाउनलोड किया है और इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसको हम सबसे पहले इंस्टॉल कर लेते हैं अपने फ़ोन में। तो एप्लीकेशन हमारा यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको यहाँ से ओपन करना है। तो हम यहाँ से एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस फर्स्ट में आपको शो होगा और इसके बाद जो कुछ भी यहाँ पे आएगा सबको आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट बटन आ रहा है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ग्रांट परमिशन का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद अलाउ का ऑप्शन आएगा, आपको अलाउ कर देना है। आपको जो भी यहाँ पे अलाउ करने को बोलेगा यहाँ पे पहले अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद फिर से यहाँ पे आपको एक टिक का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। ग्रांट डिवाइस एडमिन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक्टिवेट बटन आएगा, आपको अपने फ़ोन में इसको एक्टिवेट कर लेना है। एक्टिवेट करने के बाद फिर से यहाँ पे टिक वाला जो ऑप्शन आ रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। और अब ये एप्लीकेशन हमारे फ़ोन में सेटअप हो चुका है और इसका सेटिंग दिखाते हैं आपको यहाँ से चल के। यहाँ पे आप थ्री लाइन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको सेटिंग ऊपर में दिखेगा। सेटिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से आप सेट कर सकते हैं नंबर ऑफ पिक्चर्स, यानी कि कितनी पिक्चर्स क्लिक होंगी। तो हम यहाँ पे वन पिक्चर सेलेक्ट किए हुए हैं, या फिर यानी कि जो भी मेरे फ़ोन में galat password डालेगा उसका एक पिक्चर क्लिक हो जाएगा। और यहाँ पे फिर नीचे ऑप्शन आ रहा है मैक्स अटेम्प्ट्स, यानी कि कितनी बार wrong password डालने के बाद आपका फ़ोन photo capture करेगा। तो यहाँ पे हम थ्री सेलेक्ट कर लेते हैं। आप यहाँ पे फोर फाइव तक सिलेक्ट कर सकते हैं, हम यहाँ से थ्री सिलेक्ट कर लेते हैं। यानी कि कोई भी पर्सन हमारे फ़ोन में अगर तीन बार से अधिक password डालने की कोशिश करता है तो उसका हमारा फ़ोन ऑटोमेटिक से photo capture कर लेगा। उसके बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन ऑन किया हुआ है, आप चाहे तो इसको ऑफ भी कर सकते हैं, हम इसको ऑन कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद एक नीचे ऑप्शन आता है सेव टू गैलरी, आपका फ़ोन जो photo capture करेगा, अगर आप उस फ़ोटो को अपने गैलरी में सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टिक कर सकते हैं, नहीं तो अगर आप चाहते हैं कि आप जो photo capture करे वो इस एप्लीकेशन में ही रहे तो आप इसको अनटिक छोड़ सकते हैं। तो चलिए हमारा सब कुछ यहाँ पे सेटअप हो चुका है और अब हम यहाँ से कट कर देते हैं और अपने फ़ोन को लॉक करते हैं। ठीक है, हमने अपने फ़ोन को लॉक कर दिया और अब अब यहाँ से अनलॉक करते हैं और यहाँ पे wrong password हम डालेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि हमारा फ़ोन photo capture करता है या फिर नहीं। तो चलिए हम यहाँ पे अनलॉक किए हैं और उसके बाद wrong password यहाँ पे डाल रहे हैं। एक बार डाला मैंने, उसके बाद सेकेंड बार wrong password डाला, उसके बाद थर्ड बार wrong password डाला। अब हम सही password डाल के फिर ओपन करेंगे और देखेंगे कि हमारा जो फ़ोन है वो हमारा photo capture किया है या नहीं। तो चलिए हम यहाँ से, तो मैंने यहाँ से ओपन कर दिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पे जब आप नोटिफिकेशन वाले सेंटर में जाइएगा तो यहाँ से आपको एक ऑप्शन दिख रहा है इंट्रूडर, इंट्रूडर डिटेक्टेड, यानी कि एक यहाँ से फ़ोटो क्लिक हो चुका है हमारा। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं और जैसे हमने क्लिक किया आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो फ़ोटो अभी यहाँ से wrong password डाला तो हमारा फ़ोटो यहाँ पे कैप्चर कर चुका है हमारा फ़ोन। और इस तरह से अगर कोई भी आपके फ़ोन में wrong password डालने की कोशिश करता है तो आपका फ़ोन उसका ऑटोमेटिक से photo capture कर लेगा। तो ये काफ़ी यूज़फुल एप्लीकेशन है और काफ़ी सिक्योर रखेगा आपके फ़ोन को। तो आप चाहे तो इस एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।